हेलो एवरीवन वेलकम डू एजिटेजन फुरीज किचन आज मैंने ब्रत के लिए बहुत ही बढ़िया यह टेस्टी सा चटपटा आलू और मॉंफली तयार किया है इसे आप चाय के साथ सब कीजिए आपको यह बहुत ही पसंद आने वाला है चटपटा सा यह नास्ता तो की में साथ कर लिए इसे हम लगाताब आप सरह से अच्छे से भूह लेंगे मुंफली हमारी अच्छे से भून चुकी है तो हम इससे निकालने के बाद हम इसमें आधर चम्मत घी और डालेंगे दो हरी मींच आखे तो कमाटा डालेंगेगे अच्छे से चाहिए कर लेंगे जब हमारा थोड़ा भुण जाए तो इसमें एक ये मीडियम साइज का टमाटा डालेंगे और इसमें आध्रकनमस ये काली मेज फुटी हुई है ये डाल देंगे और श्वादम सा नमक डाल देंगे सेंधा नमक डालना है हमें ब्रत के आलू में इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिला देंगे इस तरह से इन आलूं को हम अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम धर्ब देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए बीस बीस में हम आलूं को चलाते रहेंगे इस तरह से ताकि टमाटर भी हमारे अ लाल नाल से हो जाएं। आलू हमारा बनका तयार है और बहुत ही बड़ी है यह आलू बनका तयार हुआ है, अब अब इसमें धनिया की पत्ति दाल लेएंगे तोड़ा पार इस तरह से, आप अगर टमाटर ना खाना चाहें तो इसे बनाने के बाद आप इसमें नीमू डाल स इस पर हम थोड़ी सी धनिया की पत्ती इस तरह से और डाल देंगे और ये मोंफली भी हम इस तरह से इसके साथ डाल कर सर्व करेंगे और ये बहुत ही बढ़ी है बहुत ही चटपटा हमारा आलू बनकर तयार है तो इससे आप भी अपने घर बनाईए ब्रत में आप इसे चटपटा सालू बनाकर तयार कीजिए और खाईए आपको ब्रत में बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में ये